भविष्य के सभी अध्यापक साथियों का सरकारी अध्यापक चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, हमने यहाँ पे चाइल्ड साइकोलॉजी जो आपकी सीडीपी है, चाइल्ड साइकोलॉजी CTET परीक्षा के लिए कंप्लीट कर ली है। अब आपको पता है CTET का जो एग्जाम है वो उसकी डेट आगे पोस्टपोन्ड हो चुकी है। उसमें क्या करेंगे, हम पूरा पर्यावरण अध्ययन को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। पर्यावरण अध्ययन में जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, पर्यावरण अध्ययन में NCERT को मैं डिस्कस कर चुका हूं, इसके पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स भी मैं कई सारी वीडियोस में डिस्कस कर चुका हूं। और अभी मैं एक एक करके इन टॉपिक्स को, पर्यावरण का जो आपका कॉन्टेंट है, जो आपका टॉपिक्स है, उन सभी टॉपिक्स को मैं एक एक करके डिस्कस करूंगा। तो आज के इस वीडियो में आ, मैं डिस्कस करने वाला हूँ जो जंतु है, जीव जंतु। देखिए बेसिकली हम पर्यावरण अध्ययन में क्या पढ़ते हैं कि जीव जंतु, मनुष्य और प्रकृति में क्या संबंध है। तो जीव जंतु और पौधों से आपको पता है 4 से 5 नंबर फिक्स हैं आपके, तो वही 2 से 3 प्रश्न मैं आपके आज फिक्स कर दूंगा। आपको मतलब इस वीडियो से थोड़ी सी समझ हो जाएगी कि जो जंतु हैं उनका वर्गीकरण के क्या आधार हैं और किस आधार पर किस जंतु को वर्गीकृत किया गया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पर जंतुओं का वर्गीकरण देख लेते हैं। आपको केवल स्क्रीनशॉट ले लेना है, मैंने आपके लिए ये पूरा वो कर दिया है। चलिए सबसे पहले कुछ आधार हैं जंतुओं का। जब हम वर्गीकरण करते हैं, उनका क्लासिफिकेशन करते हैं, तो इसका एक आधार रखा जाता है। शरीर रचना के आधार पर हम जंतुओं का वर्गीकरण करते हैं, पोषण के आधार पर हम वर्गीकरण करते हैं, कोशिका के आधार पर भी करते हैं, प्रजनन के आधार पर भी करते हैं। तो एक एक करके मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं, इससे आपकी थोड़ी सी बेसिक नॉलेज बढ़ेगी। तो शरीर रचना के आधार पर सबसे पहला जो आधार माना जाता है वो शरीर रचना है। तो शरीर रचना के आधार पर जंतुओं को दो भागों में विभाजित किया जाता है। एक है आपका कशेरुकी जंतु, एक है अकशेरुकी जंतु जंतु। अब कशेरुकी जंतु में कौन आते हैं? जो जंतु, जिन जंतुओं में हड्डियां पाई जाती हैं, हड्डियों का कंकाल होता है। जैसे आपने देखा होगा मनुष्यों में क्या है, हड्डियों का कंकाल होता है, भैंस है, कई सारे जानवर हैं, गाय है, बकरी है, इन सब में क्या है, हड्डियों का अंदर अस्थियों का कंकाल है। तो जिन जानवरों में अस्थियों का कंकाल पाया जाता है उनको बोलते हैं कशेरुकी जंतु। दूसरा है अकशेरुकी जंतु। तो जिन जानवरों में अस्थियों का या फिर हड्डियां नहीं पाई जाती हैं उनको, उनको बोलते हैं अकशेरुकी जंतु। तो ये शरीर रचना के आधार पर बनाया गया है। आप याद रखेंगे कशेरुकी में तो वो सारे आ जाएंगे, गाय, भैंस, घोड़ा, मनुष्य भी इसी में आ जाएगा। अकशेरुकी में आ जाएंगे आपके, आपने वो देखा होगा केकड़ा देखा है, आपने सांप देखा है, आपने केंचुआ देखा है, ये सारी चीजें क्या है, इनमें हड्डियों का कंकाल नहीं होता। तो ये सारी चीजें आ जाएंगी अकशेरुकी जंतु में। दूसरा जो हमारा वर्गीकरण का आधार है वो है पोषण। तो पोषण के आधार पर भी हम जंतुओं को दो भागों में बांटते हैं। एक होता है स्वपोषी, ठीक है, स्वपोषी थोड़ा सा मिसप्रिंट है, स्वपोषी या फिर इसको हम आत्मपोषी भी कहते हैं। स्वपोषी उन जंतुओं को कहते हैं जो अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं। परपोषी उन जंतुओं को कहते हैं जो अपना भोजन दूसरों पर निर्भर रहते हैं, यानी कि अपने भोजन के लिए दूसरों पर निर्भर रहते हैं। ये है पोषण का आधार, ठीक है, याद रखेंगे। स्वपोषी, स्वपोषी में सबसे बेस्ट एग्जांपल हमेशा उसी का रहता है, ये आप रट लीजिए हमेशा। जो युगलीना होता है, युगलीना आपने देखा होगा, हम उसमें पढ़ते हैं उसको सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म, उसके आधार पर भी देखेंगे हम आगे। तो जो युगलीना है वो सबसे बेस्ट एग्जांपल होता है स्वपोषी का, अपना भोजन वो स्वयं तैयार करता है और एक क्लोरोप्लास्ट उसके अंदर पाया जाता है, एक क्लोरोप्लास्ट उसके अंदर पाया जाता है, उसी से वो अपना भोजन तैयार करता है, ठीक है, यह है युगलीना। अब है परपोषी, तो सारे की सारे जो जंतु हैं वो एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं, मानव भी एक दूसरे पर निर्भर है, सारे जीव जंतु सब एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं, वो सारे आ जाएंगे आपके परपोषी में। अब तीसरा जो आधार है वर्गीकरण का वो है कोशिका, सेल जिसको बोलते हैं सेल। तो सेल का जो आधार बनाया गया है उसमें भी दो भागों में बांटा गया है, एक कोशिकीय जंतु, बहुकोशिकीय जंतु। एक कोशिकीय जंतु में वो जंतु आते हैं जिनमें एक सिंगल सेल और ऑर्गेनिज्म होता है। बहुकोशिकीय में वो आते हैं जिसमें बहुत सारी कोशिकाएं यानी कि बहुत सारे सेल होते हैं। एक कोशिकी में जैसे मैंने आपको बताया जो युगलीना है, पैरामीशियम है, अमीबा है, ये सारी चीजें हैं। देखिए कोशिका वाला जो चैप्टर मैं आपको पढ़ाऊंगा तो उसमें सारी चीजें डिस्कस कर दूंगा। अभी आप दो दो एक एक एग्जाम्पल से काम चलाइए। एक कोशिकीय जंतु तो वो होती हैं जिनमें एक कोशिका होती है, केवल एक कोशिका, जैसे युगलीना, पैरामीशियम, अमीबा। बहुकोशिकीय तो हम सारे मनुष्य वगैरह जो जानवर वगैरह वो सारे होते हैं, ये होते हैं, ठीक है, तो ये तो आपको पता ही होगा। और बहुकोशिकी में सबसे बेस्ट एग्जाम्पल के अगर पूछ लिया है कि बहुकोशिकीय सबसे उम्दा अच्छा उदाहरण कौन सा है, तो अगर आपको हमेशा अगर किसी ऑप्शन में स्पंज दिख जाए तो हमेशा स्पंज ही लगाना, क्योंकि स्पंज में बहुत सारी कोशिकाएं होती हैं, सबसे ज्यादा कोशिकाएं स्पंज में ही पाई जाती हैं। आगे बढ़ते हैं जंतुओं के आधार पर प्रजनन के आधार। दूसरा जो आधार है, सॉरी ये चौथा है, चौथा जो आधार है प्रजनन का आधार। एक इसको भी दो भागों में बांटा गया है, अंडायुज और जरायुज। अब जो जीव, जो जंतु अंडा देते हैं उनको अंडायुज बोलते हैं, जो जंतु अंडा नहीं देते हैं, जो डायरेक्ट बच्चा पैदा करते हैं उनको बोलते हैं जरायुज। तो ये चीजें भी आपको ध्यान में रखनी है। आगे बढ़ते हैं, एक है वास स्थान के आधार पर, तो ये भी एक आधार है जंतुओं का, जंतुओं का ये भी एक आधार है वास स्थान के आधार पर। तो वास स्थान के आधार पर जंतुओं को चार से पांच भागों में विभाजित किया गया है, चार से पांच भागों में विभाजित किया गया है। एक होते हैं स्थलीय जंतु, ये सारी चीजें बहुत सारी नॉर्मल सी चीजें हैं, ये आपको पता ही होगा, इसमें है, इसलिए मैं थोड़ा सा आपका रिवीजन करवा देता हूं। स्थलीय जंतु होते हैं जो स्थल पर रहते हैं, जैसे मानव है, जानवर है, स्थल पर रहते हैं। जलीय जंतु उनको कहते हैं जो जल में रहते हैं। मरुस्थलीय जंतु उनको कहते हैं जो मरुस्थल, जो डेजर्ट होता है उसमें रहते हैं। स्तनधारी जंतु वो होते हैं जो बच्चे पैदा करते हैं। वायुवीय जंतु वो होते हैं जो पक्षी होते हैं, जो आसमान में उड़ते हैं। तो ये भी एक आधार है। पांच प्रकार के आधार हैं टोटल जो जंतुओं का वर्गीकरण किया गया है, आप याद रखेंगे। एक वास स्थान में भी इसमें एक आधार है। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट छोटा सा लेक्चर है, उम्मीद करता हूं ये आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, और अगर पहली बार आप इस चैनल पर आए हो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। धन्यवाद।